तो दोस्तों नमस्कार, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। देखिए दोस्तों, हम आप लोगों को सूचित कर देना चाह रहे हैं, कल से झारखंड सरकार की एक नया भर्ती का आवेदन शुरू हो रही है। आप सभी कैंडिडेट इस वैकेंसी को online आवेदन कर पाएंगे। इस वैकेंसी का post detail, apply process, age limit, salary, सारी डिटेल में आपको जो है बताई जाएगी। दोस्तों आप लोग वीडियो को अच्छे तरीके से पूरा जरूर देखिए आवेदन करने से पहले। सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पर बात करेंगे वैकेंसी आप लोग का जो है कितना निकल कर आई है, कौन सी विभाग में वैकेंसी है। तो देखिए ये जो वैकेंसी है झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी JSSC की तरफ से वैकेंसी निकाला गया है, जो कि Jharkhand diploma level combined competitive examination 2023 के लिए वैकेंसी निकाला गया है, जहां पर दोस्तों जूनियर इंजीनियर सहित कई अलग अलग पोस्टों के लिए वैकेंसी निकाला गया है। कुल मिलाकर पंद्रह सौ बासठ पोस्ट के लिए वैकेंसी है, जिसमें से रेगुलर में पाँच सौ सॉरी पंद्रह सौ इक्यावन पोस्ट है और बैकलॉग में देखिए ग्यारह पोस्ट है, यानी कुल मिलाकर पंद्रह सौ बासठ पोस्ट बताया जा रहा है। क्वालिफिकेशन दोस्तों बात करें तो डिप्लोमा, आईटीआई एंड और इस इससे ज़्यादा कोई डिग्री आपके पास है तो दे करके आप लोग जो है आवेदन कर पाएंगे। चलिए दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले लोग पोस्ट के बारे में, क्या क्या पोस्ट आप लोग का जो है निकल कर आई है। तो देखिए कनीय अभियंता यांत्रिक जो कि पेयजल एवं स्वच्छता विभाग में छब्बीस पोस्ट है। कनीय अभियंता असैनिक में पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के अंतर्गत जहां पर दो सौ तेईस पोस्ट है। देखिए स्ट्रीट लाइट इंस्पेक्टर में पचपन पोस्ट है, पाइपलाइन इंस्पेक्टर में सोलह पोस्ट है। कनीय अभियंता विद्युत जो कि नगर एवं आवास आवास विभाग के अंतर्गत छियालीस पोस्ट है। कनीय अभियंता असैनिक जो कि नगर एवं आवास विभाग के अंतर्गत एक सौ अट्ठासी पोस्ट है। कनीय अभियंता यांत्रिक जो कि नगर एवं आवास विभाग के अंतर्गत इक्यावन पोस्ट है। आगे देखिए दोस्तों कनीय अभियंता असैनिक जो कि देखिए जल संसाधन विभाग के अंतर्गत चार सौ पोस्ट है। कनीय अभियंता यांत्रिक में जल संसाधन विभाग में तीस पोस्ट है। कनीय अभियंता यांत्रिक पथ निर्माण विभाग में चार सौ सत्तावन पोस्ट है। मोटर यान निरीक्षक के लिए चौवालीस पोस्ट है। कनीय अभियंता कृषि अभियंत्रण कृषि पशुपालन सहकारिता विभाग के अंतर्गत ग्यारह पोस्ट है। कनीय अभियंता विद्युत जो जो कि ऊर्जा विभाग के अंतर्गत चार पोस्ट है। तो इस तरह के दोस्तों आप लोग का जो है वैकेंसी निकाला गया है। आइए इस वैकेंसी का क्वालिफिकेशन देखते हैं। सभी पोस्ट के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन मांगी गई है। तो चलिए बात करते हैं एक एक करके सभी पोस्ट का हम आपको क्वालिफिकेशन डिटेल में बताएंगे। देखिए स्ट्रीट लाइट इंस्पेक्टर के लिए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से विद्युत ट्रेड में डिप्लोमा किए हुए हैं या फिर देखिए आईटीआई पास किए हुए हैं तो आप लोग जो है स्ट्रीट लाइट इंस्पेक्टर के लिए आवेदन कर सकेंगे। पाइपलाइन इंस्पेक्टर के लिए देखिए अब मान्यता प्राप्त औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान से प्लम्बिंग ट्रेड में पास हैं तो आप लोग जो है पाइपलाइन इंस्पेक्टर के लिए आवेदन कर सकेंगे। ठीक है, कनीय अभियंता यांत्रिक के लिए दोस्तों यहाँ पर आप लोग का देखिए क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है। तो विधि द्वारा स्थापित एवं केंद्र सरकार या फिर देखिए राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान या फिर देखिए अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ए आई सी टी ई द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से यांत्रिक अभियंत्रण में डिप्लोमा किए हुए हैं तो आप लोग जो है आवेदन कर सकते हैं। या फिर देखिए संबंधित शाखा यानी यांत्रिक अभियंत्रण डिप्लोमा में दोस्तों देखिए उच्च तकनीकी धारिता करने वाले अभ्यर्थी भी जो है आवेदन के पात्र होंगे। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगला हम लोग यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन आपसे मांगी गई है जो कि कन्या अभियंता, देखिए असैनिक के लिए देखिए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से सिविल में डिप्लोमा किए हुए तो आवेदन कर सकते हैं, या फिर देखिए सहायक डिग्री है तो आप लोग जो है दे करके आवेदन कर पाएंगे। कन्या अभियंता कृषि अभियंत्रण कृषि पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के अंतर्गत तो देखिए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से कृषि अभियंत्रण में डिप्लोमा किए हुए हैं तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं, या फिर देखिए इससे संबंधित आपके पास उच्च डिग्री है तो दे करके आप लोग जो है आवेदन कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, आगे हम लोग देखते हैं यहाँ पर आप लोग का जो और भी मांगा गया है, जैसे कि अब यहाँ पर देख रहे हैं कन्या अभियंता कृषि अभियंत्रण कृषि पशुपालन एवं सहकारिता विभाग, जो कि हम आपको इसका बता चुके हैं। यहाँ पर देखिए मोटर यान निरीक्षक के लिए, मोटर यान निरीक्षक के लिए तो विधि द्वारा स्थापित एवं केंद्र सरकार या फिर देखिए राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान अथवा अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद यानी ए आई सी टी द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से यांत्रिक या फिर देखिए ऑटोमोबाइल अभियांत्रिक में डिप्लोमा की उपाधि, डिप्लोमा की डिग्री आपके पास है यांत्रिक या फिर देखिए ऑटोमोबाइल अभियांत्रिक में, तो आप लोग जो है आवेदन करेंगे। या फिर देखिए यांत्रिक ऑटोमोबाइल अभियांत्रिक में उच्च तकनीकी धारिता करने वाले अभ्यर्थी भी आवेदन कर सकेंगे। ठीक है, तो चलिए सो एज लिमिट बात कर लें तो सभी के लिए आ, क्या आप लोग का देखिए इन सभी पोस्टों का एज लिमिट रखा गया है। मिनिमम देखिए अठारह वर्ष, ठीक है, जो कि मैक्सिमम देखिए पैंतीस वर्ष, और एज आप लोग का जो है मिनिमम एज एक आठ दो हज़ार तेईस के अनुसार यहाँ पर काउंटिंग किया जा रहा है, और वहीं पर मैक्सिमम एज देखिए पच्चीस एक दो हज़ार सोलह के अनुसार बताया जा रहा है। ठीक है, तो जहाँ पर जनरल ई डब्ल्यू एस के लिए मैक्सिमम एज पैंतीस वर्ष, O B C B C one B C two के लिए देखिए सैंतीस वर्ष, फीमेल जनरल ओबीसी दोनों के लिए अड़तीस वर्ष, S C S T male female दोनों के लिए यहाँ पर जो है चालीस वर्ष की एज लिमिट रखा गया है। दोस्तों एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बात कर लें, देखिए सौ रुपये लग रहा है जनरल ओबीसी डब्ल्यू एस के लिए, और अदर स्टेट जो आवेदन करेंगे उनके लिए भी सौ रुपये ही लगेगा। एस सी एस टी के लिए देखिए पचास रुपये पेमेंट है, फ़ी आप लोगों को जो है ऑनलाइन तरीके से ही पेमेंट करनी है। दोस्तों देखिए फॉर्म भराना आप लोगों का जो है कल से स्टार्ट हो रही है, सात जून से छः जुलाई तक आप लोग आवेदन कर सकेंगे। आठ जुलाई तक देखिए फ़ी पेमेंट कर पाएंगे, लास्ट डेट है फ़ी पेमेंट का। और फोटो सिग्नेचर अपलोड करने का लास्ट डेट देखिए दस जुलाई तक रखा गया है। वहीं पर दोस्तों बारह से चौदह जुलाई तक आप लोग जो है एप्लीकेशन को एडिट कर पाएंगे। कोई भी गलती होती है आपसे तो आप लोग एप्लीकेशन को भी एडिट कर सकते हैं बारह से चौदह जुलाई तक। वहीं पर दोस्तों देखिए सिलेक्शन प्रोसेस आप लोग का जो इसमें कैसे रखा गया है, यहाँ पर देखिए ऑनलाइन रिटर्न एग्जामिनेशन होगा सबसे पहले, जो कि सीबीटी मोड में लिया जाएगा, यानी कंप्यूटर बेस में आप लोग का देखिए एग्जाम होगी। पेपर वन और पेपर टू दो पेपर आप लोग का एक में एग्जाम होने वाला है। ठीक है, उसके बाद देखिए document verification then medical test के बाद आप लोग का जो इसमें सिलेक्शन होगी। तो दोस्तों देखिए फॉर्म को आप लोग जो है ऑनलाइन आवेदन भर पाएंगे, लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हुआ है, आप लोग फॉर्म को नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेंगे। और लिंक एक्टिवेट दोस्तों कल होगी जो कि सात जून से। ठीक है, तो चलिए दोस्तों अपडेट रहने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। धन्यवाद।